Hello friends, welcome to my kitchen. आज हम बनाएंगे वेजिटेबल्स मसाला दाल खिचड़ी। ये हेल्दी होने के साथ साथ बहुत ही डिलीशियस बनकर तैयार हुई है। आप सेम रेसिपी से खिचड़ी बनाकर देखिएगा, आपको बहुत पसंद आएगी, पर ढाबे वाले ट्विस्ट के साथ। तो चलिए फटाफट से बनाना शुरू करते हैं डिलीशियस मसाला दाल खिचड़ी। हम यहाँ पे लिए हैं एक कप चावल और एक कप दाल। जिस कप से चावल लिए हैं उसी कप से दाल लिए हैं। दाल हम लिए हैं तुअर मूंग फेंट के। आप चाहे तो सिर्फ तुअर से बनाएं या मूंग से बनाएं। और चावल अच्छी क्वालिटी का लें जिससे आपकी खिचड़ी अच्छी बनेगी। इसको दो तीन पानी से हम धो के रख लिए हैं। सब्जी में लिए हैं गोभी, गाजर, बीन्स, प्याज दो बारीक काट लिए हैं, तीन चार हरी मिर्च, एक कटोरी फ्रेश मटर है, एक बड़ा साइज का टमाटर। सब्जी आप यहाँ पे अपने पसंद का डाल सकते हैं, जैसे पालक हो गया, बैगन हो गया। तो चूल्हे पे रखे हैं कुकर। कुकर में डाले हैं एक बड़ा चम्मच तेल, एक बड़ा चम्मच घी। आप चाहे तो सिर्फ तेल से बनाएं या घी से बनाएं। इसमें डाले हैं आधी छोटी चम्मच जीरा, दो तेज़पत्ता, दो लौंग, एक इंच दालचीनी का टुकड़ा। सबका कलर चेंज होने दे लो फ्लेम पे। इसमें डाल देंगे तीन चार हरी मिर्च। हरी मिर्च से खिचड़ी में इसका फ्लेवर अच्छा आता है। इसमें सारी हरी सब्जियां डाल के हम दो मिनट हाई फ्लेम पे भूनेंगे। टमाटर अभी हम नहीं डालेंगे। सारी सब्जी को हम डाल लिए हैं, अच्छे से इसको मिला दें। टमाटर अभी नहीं डालेंगे। इसको हाई फ्लेम पे हम दो मिनट भूनेंगे। तो दो मिनट हम भून लिए हैं, ज़्यादा भूनने की ज़रूरत नहीं है, इसलिए कि खिचड़ी में रख के इसको पकाना है। यहाँ पर डालेंगे एक बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। इसको भी डाल के, टमाटर डाल के अच्छे से आधी मिनट के लिए भून लें। अब इसमें डालेंगे जो चावल दाल हम धो के रखे हुए हैं उसको डाल के और सब्जी में अच्छे से मिला दें। और दो मिनट इसको भी हम सब्जी के साथ हाई फ्लेम पे भूनेंगे। तो अच्छे से हम भून लिए हैं। इसमें हम पानी ऐड करेंगे। तो चावल दाल मिला के दो कप है, तो हम यहाँ पे इसका तीन गुना पानी ऐड करेंगे, यानी छः कप। तो पानी हम छः कप डाल दिए हैं। अगर आप तीन गुना पानी डालते हैं तो आपकी खिचड़ी एकदम परफेक्ट बन के तैयार होती है। तो यहाँ पर डालेंगे आधी छोटी चम्मच गरम मसाला, आवश्यकता अनुसार हल्दी, स्वाद के अनुसार नमक, और अच्छे से मिला दें। और लास्ट में एक बड़ा चम्मच घी डाल दें और सबको अच्छे से मिला के कुकर का ढक्कन लगा दें। हाई फ्लेम पे दो सीटी लगने दें। तो ये हमारी खिचड़ी बनकर तैयार है। ऊपर से पानी वगैरह डालने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको लग रहा है खिचड़ी गाढ़ी है तो ऊपर से गुनगुना पानी ऐड कर सकते हैं, लेकिन तीन गुना पानी से खिचड़ी जो है एकदम परफेक्ट बनके तैयार हुई है, जैसा कि हमें खाने के लिए चाहिए। ये हमारी सुपर टेस्टी और हेल्दी खिचड़ी बनकर तैयार है। आप इसे गर्मा गर्म दही पापड़ के साथ सर्व करें। तो ये हो गया नॉर्मल खिचड़ी जिसे हम हेल्दी तरीके से बनाया है। लेकिन अगर आपको मसाला वाला या थोड़े तड़के वाली खिचड़ी चाहिए तो आप एक बर्तन में घी गर्म करें, घी में डाल दें सूखी लाल मिर्च, उसमें डाल दें ढेर सारा बारीक कटा हुआ लहसुन और घी ठंडा होने पर सूखी लाल मिर्च का पाउडर और खिचड़ी के ऊपर से आप तड़का लगा दें। तो ढाबे में जो खिचड़ी मिलता है ना वो ऐसे ही बनता है। तड़का इसमें ऑप्शनल है, अगर आपके मसाला वाली खिचड़ी बनानी है तो आप तड़का डालें और नहीं तो आप प्लेन ऐसे हेल्दी खिचड़ी बना के खा सकते हैं। तो ये हमारी सुपर टेस्टी masala khichdi बनकर तैयार है। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें। ट्राई करने के बाद अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।